भाई आप Video Editing के लिए कौन सा laptop इस्तेमाल करते हो? ये सवाल मुझे अक्सर कमेंट सेक्शन में पूछा गया, तो आज इसी सवाल का जवाब मैं आपको दे रहा हूँ। मैं Video Editing के लिए इस्तेमाल करता हूँ ये, ओह उल्टा पकड़ा दिया, ये है मेरा Video Editing का हथियार। अब मैंने ये Video Editing के लिए ये laptop बेसिकली क्यों चूज़ किया है, क्या है इसका कॉन्फ़िगरेशन, ये आप जानने में ज़रूर इंटरेस्टेड रहेंगे। और अगर आप एक वीडियो एडिटर बनना चाहते हो तो आपको ये laptop लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इसी laptop के specification के बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये डेल का गेमिंग सीरीज़ का laptop है G fifteen double five one five. अब मैंने Video Editing के लिए गेमिंग सीरीज़ ही क्यों सिलेक्ट किया, क्योंकि गेमिंग सीरीज़ के laptop का परफॉर्मेंस बढ़िया रहता है और हमें Video Editing में परफॉर्मेंस भी चाहिए। यार भाई हमने एक के ऊपर एक ट्रैक ऐड कर दिया, दस बारह ट्रैक, और बाद में पता चला कि यार बारह ट्रैक ऐड कर रहा हूँ तो वहाँ पे वो लोडिंग लोडिंग दिखा रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए आपको जाना पड़ेगा गेमिंग सीरीज़ की तरफ अगर आपको थोड़ा सा एडवांस लेवल का Video Editing करना है तो। अब बात करते हैं इस laptop के specification के बारे में डिटेल में। सबसे पहले तो मैं सीपीयू के बारे में बताऊं। इसके अंदर जो सीपीयू है वो है Ryzen 5। मैंने Ryzen 5 का सिलेक्ट किया, Ryzen 7 का भी वेरिएंट इसमें आता है। Ryzen 5 5600H processor है जो कि परफॉर्मेंस के लिए बहुत ही बढ़िया है और इसमें 6 कोर 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर आपको मिलता है। तो ये प्रोसेसर काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है जो कि लगभग सेवेंटी टू एटी थाउजेंड के बजट में आपको ये laptop मिलने वाला है। तो इस बजट में Ryzen 5 processor आप ले सकते हैं। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप Ryzen 7 के लिए भी जा सकते हैं इसके अलग वेरिएंट में। अब ये था प्रोसेसर के बारे में। अब रैम के बारे में बात करते हैं। ये जो मैंने वेरिएंट चूज किया है इसमें एट जी बी का रैम आता है, सिक्सटीन जी बी का भी आता है। तो मैंने sixteen G B G D D R four वाला रैम, और ये डुअल चैनल रैम है। बेसिकली इसके मदरबोर्ड पे रैम के दो स्लॉट अवेलेबल रहते हैं और दोनों में भी आठ आठ जी बी यहाँ पे इंस्टॉल है। अगर मुझे यहाँ पे बढ़ाना है तो मैं थर्टी टू जी बी तक इसे अपग्रेड कर सकता हूँ रैम को। जी हाँ, आगे फ्यूचर में आप थर्टी टू जी बी तक ये सपोर्ट करता है, तो इसमें मैं सिक्सटीन जी बी के अलावा थर्टी टू जी बी भी ऐड कर सकता हूँ, जिसमें सिक्सटीन जी बी के दो रैम मैं इंस्टॉल कर सकता हूँ। ये डुअल चैनल है laptop. बेसिकली डेल के जितने भी गेमिंग सीरीज के laptop है वो डुअल चैनल ही होते हैं। और दोस्तों ये गेमिंग laptop है तो भाई इसमें ग्राफिक कार्ड तगड़ा होना ही है। इसमें एनवीडिया का R T X thirty fifty four G B वाला जी डी डी आर सिक्स का ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल किया गया है, जो कि इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला ग्राफिक कार्ड है, सेवेंटी टू एटी थाउजेंड। हाँ, अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप थर्टी फिफ्टी के ऊपर भी जा सकते हैं। और दोस्तों इसमें स्टोरेज की बात करो तो ये फाइव ट्वेल्व जी बी का एस एस डी इसमें लगाया गया है, जो कि P C I E M dot two gen three N V M E S S D है। बेसिकली इसमें एस एस डी के आपको दो स्लॉट मिलते हैं और ये आप अपग्रेड कर सकते हैं एस एस डी लगभग चार टी बी तक। दोनों स्लॉट में आप दो दो टी बी का एस एस डी लगा सकते हैं। अगर आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो एस एस डी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे एच डी डी का कोई स्लॉट आपको इसके मदरबोर्ड पे मिलने वाला नहीं है, तो ये बात ध्यान में रखनी है आप। वैसे भी एस एस डी परफॉर्मेंस के लिए बेस्ट रहता है, तो आपको एच डी डी की तरफ जाना नहीं है। हाँ, स्टोरेज के लिए एच डी डी ठीक है, कम प्राइस में ज़्यादा आता है स्टोरेज, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि भाई एस एस डी ही सेलेक्ट करो अगर आप स्पीड चाहते हो तो। बेसिकली विंडोज़ तो आपका एस एस डी में इंस्टॉल होना चाहिए। तो दोस्तों डिस्प्ले के बारे में अगर बात करेंगे तो ये 15.6 इंच का 1080p F H D screen जिसका रिफ्रेश रेट है 120 twenty hertz, IPS anti glare display है, 250 नीट्स पीक ब्राइटनेस के साथ ये आता है। कलर एक्यूरेसी अगर आप देखेंगे इसकी तो 45 परसेंटेज एन और 62.5 परसेंटेज एस तो ये काफ़ी वाइब्रेंट कलर है दोस्तों। और कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें कनेक्टिविटी के लिए दिया है किलर वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ 5.0। और इसका कीबोर्ड जो है वो सिंगल बैकलाइट कीबोर्ड है जो कि ऑरेंज कलर लाइट के साथ आता है। अब पोर्ट्स की बात करते हैं, लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे तो इसमें R J forty five LAN port आता है और हेडफोन माइक जैक आता है, साथ में चार्जर इंडिकेटर भी यहाँ पे दिखाई देता है आपको। और अगर आप राइट साइड में देखोगे तो यहाँ पे दो यूएसबी पोर्ट आपको मिलेंगे जो कि 2.0 वाले मिलेंगे। यस, 3.2 के नहीं है, ये 2.0 के यहाँ पे यूएसबी पोर्ट दिए गए हैं। लेकिन रुको, इतने ही पोर्ट नहीं, इसके बैक साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे यूएसबी सी टाइप आपको एक पोर्ट मिलेगा, उसके बाद यूएसबी 3.2 का एक पोर्ट मिलेगा और एचडीएमआई 2.0 का एक पोर्ट मिलेगा और चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे मिलेगा। अब यहाँ पे आप यूएसबी टाइप सी से भी आउटपुट ले सकते हैं, एचडीएमआई से भी आउटपुट ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि भाई एचडीएमआई पोर्ट से अगर आप आउटपुट लेते हो तो वो ग्राफिक कार्ड आउटपुट आपको मिलेगा और यूएसबी टाइप सी से अगर आप आउटपुट लेते हो तो वहाँ पे आईजीपीयू का आउटपुट रहेगा। तो अगर आपको ग्राफिक कार्ड का आउटपुट चाहिए तो आपको एचडीएमआई से ही कनेक्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों जो कि एक गेमिंग laptop है तो डेल ने इसमें एलियन वेयर कमांड सेंटर दिया है जिसमें गेम्स डिस्प्ले होते हैं, साथ में फ्यूजन टैब के अंदर सारे स्टैटिस्टिक यहाँ पे दिखाई देते हैं, जैसे फैन का स्पीड, टेम्परेचर, सारी चीजें यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में हमने जान लिया। अब परफॉर्मेंस की बारी आती है। हमने इसे खरीदा है Video Editing के लिए। तो मैंने क्या किया है, मेरा जो वीडियो एडिटर है मैं वंडरशेयर फिल्मोरा बेसिकली यूज़ करता हूँ, आप एडोबी प्रीमियर में भी ट्राई कर सकते हैं। तो वंडरशेयर फिल्मोरा के अंदर मैंने यहाँ पे अलग अलग ट्रैक का एक प्रोजेक्ट करके रखा है जो कि बहुत सारे मल्टीपल ट्रैक यहाँ पे इस्तेमाल किए। और वंडरशेयर फिल्मोरा एक अच्छा एडिटर है, बेसिकली सीखने के लिए बहुत आसान एडिटर है। अगर आप इसे सीखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरे एप्लीकेशन से आप ये कोर्स इनरोल करके सीख सकते हैं। फिलहाल तो मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे मैंने अलग अलग ट्रैक ऐड कर दिए हैं और अब ये प्रोजेक्ट जो मैंने बनाया है इसको मैं laptop और कंप्यूटर में एक साथ एक्सपोर्ट के लिए रखता हूँ, तो इसमें परफॉर्मेंस आपको पता चलेगा कि कितना फास्ट एक्सपोर्ट होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में डेस्कटॉप के ऊपर मैंने एक्सपोर्ट के लिए इसे रखा था, तो ये दो मिनट के आसपास, मतलब दो मिनट के ऊपर का टाइमिंग यहाँ पे दिखा रहा है, दो मिनट और कुछ सेकेंड्स इसको एक्सपोर्ट होने के लिए लगेंगे। और अगर आप यहाँ पे laptop पे इसे देखोगे, राइट साइड में मैंने इसे एक्सपोर्ट के लिए रखा है सेम प्रोजेक्ट को, तो यहाँ पे इसे डेढ़ मिनट ही लग रहा है और ये काफ़ी फास्ट भी हो रहा है, इसका परफॉर्मेंस यहाँ पे स्पीड आप देख सकते हैं। तो यही नहीं, एक्चुअली ये जब आप प्रैक्टिकल इस्तेमाल करोगे, जब आप ट्रैक के ऊपर ट्रैक रखोगे, बहुत सारे लेयर्स ऐड करोगे, तो इसका परफॉर्मेंस Video Editing के लिए तो मुझे तो काफ़ी बढ़िया लगा। मैं कितने भी ट्रैक एक के ऊपर एक ऐड करूँ तो भी ये स्मूथली काम करता है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप Video Editing के लिए एक अच्छा laptop देख रहे हो, आपका बजट सेवेंटी थाउजेंड से एटी थाउजेंड के बीच में, तो ये एक बढ़िया laptop आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है जो कि एक एफिलिएट लिंक है, अगर आप वहाँ से परचेस करते हो तो उसका कुछ एफिलिएट परसेंटेज मुझे भी मिल जाएगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एफिलिएट लिंक दी है, जरूर चेकआउट करना। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye.